नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Objective series में। आज हम लोग Objective series को आगे कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हम लोग सामाजिक विज्ञान में भूगोल देख रहे हैं और भूगोल का फर्स्ट अध्याय हम लोगों ने देख चुके हैं। तो जो भी अभ्यर्थी 2023 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए यह सेशन बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है, क्योंकि आप सबको पता है कि bihar board ने 50% Objective पूछ रहे हैं। तो यदि आप 50 में 50 लाइएगा हर एक सब्जेक्ट में तो आपको 400 से प्लस नंबर आ जाएंगे। और यदि आप 400 से प्लस नंबर फर्स्ट डिवीज़न करना चाहते हैं तो आपको Objective आना चाहिए अच्छे से, क्योंकि Objective में मार्क कट नहीं होती है। आप जितना बना के आइएगा उतना मार्क आपको मिलेगा। ये बात आपको बिल्कुल भी ध्यान में रखना है और आपको आसानी से आ जाएगा। आप मेरे साथ एग्जाम तक जुड़े रहिए, निश्चित रूप से आएंगे। और अपने व्हाट्सअप रिलेटेड ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो आपको भी थोड़ा सा फर्ज बनता है कि आप शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो हमने फर्स्ट अध्याय देख लिए थे, आज हम लोग सेकेंड अध्याय में बढ़ते हैं, जिसमें कि हमने क्वेश्चन नंबर 10 तक देख चुके थे। तो आज 11 से कुछ शुरू करते हैं और जो कि पूछा हुआ क्वेश्चन भी है और पूछा हुआ क्वेश्चन हम आपको मेंशन किए हुए हैं ताकि आपको जो पूछा हुआ क्वेश्चन रहता है वो बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, 40% रिपीट होते हैं, 40% कर सकते हैं क्वेश्चन रिपीट क्वेश्चन ही रहते हैं, तो इसलिए आपको ये जानना ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि 10 नंबर क्वेश्चन तक हमने देख चुके थे, तो यदि नहीं देखे तो उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। 11 नंबर क्वेश्चन कहता है कि सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? ऑप्शन है मेरा बिहार, पंजाब, उत्तराखंड और, और ये यहाँ पर सॉरी यहाँ पे गलती हो गया, कोई स्टेट होगा, चाहे आप दे दीजिए झारखंड। तो इस तरीके से चार ऑप्शन दिया गया है। तो सोपानी कृषि कैसे होता है कि ऐसी सीढ़ी नुमा जैसे होता है जो पानी के कटाव को रोकने के लिए बनाया जाता है, जो कि एक यह लॉन्ग क्वेश्चन भी है और उसको हमने अच्छे से पढ़ाया है, उसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो आप बिहार में रहते हैं तो आपको पता होगा कि बिहार में ऐसे कृषि नहीं किया जाता है, बिहार में समतल कृषि किया जाता है, क्योंकि ये बिहार में पहाड़ी इलाका नहीं है। पंजाब में भी समतल कृषि किया जाता है, लेकिन उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड में आपको पता होगा कि आए दिन बारिश होते रहती है, पहाड़ी इलाका है तो उसे ज़्यादा बारिश होने से वहाँ पे उपजाऊ मिट्टी कटाव हो जाता है, उसी को रोकने के लिए सोपानी कृषि की जाती है। क्योंकि ऐसे ऐसे रहता है ना सीढ़ी नुमा, तो इसमें अगर आएगा पानी का फ्लो तो क्या होगा कि यहाँ पे ऊंचा है तो पानी जाएगा, उसके बाद मिट्टी का जो उपजाऊ मिट्टी है यहाँ रुक जाएगा, इसी तरह यहाँ पानी ऊपर से निकल जाएगा, मिट्टी रुक जाएगी। उपजाऊ मिट्टी को बचाने के लिए कृषि की अपनाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो यह इससे आपको Objective भी बन जाएगा, आपने समझ लिया कि ये होता क्या है। आपसे 5 नंबर 2 नंबर किसी भी में पूछा जाएगा तो आप आसानी से आप लिख सकते हैं। आप मेरे साथ बने रहिएगा तो आपको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला मेरा क्वेश्चन है कि हरित क्रांति के प्रमुख उपज क्या है?
हरित क्रांति जो हुआ था वो किस उपज को लेकर हुआ था? तो हरित क्रांति जनरल किसके लिए हुआ था? तो गेहूँ के लिए। किसके लिए? गेहूँ के उपज के लिए यह हरित क्रांति प्रचलित है। तो इसका क्या हो जाएगा correct answer? Option number B हो जाएगा। अगला मेरा क्वेश्चन है कि किस प्रदेश में धान एक आजीविका फसल है? मतलब धान पर ही लोग कह सकते हैं अपने जीवन यापन निर्भर करता है, धान पर ही लोग अपना ज़्यादातर आश्रित है। कह सकते हैं कि उसका मुख्य भोजन भी चावल, जहाँ पर धान उपजेगा तो वहाँ पर क्या होगा? चावल ही होगा। तो ऐसा कौन सा राज्य है? बिहार है। बिहार में आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा चावल की मान्यता है, सबसे ज़्यादा चावल लोग उपजाते हैं और यहाँ का मुख्य भोजन भी चावल ही है। तो और वैसे भी आप सब बिहार से हैं तो आप सबको पता ही होगा। अगला मेरा क्वेश्चन, और क्या है आप सब, और ये आप, और आप ये भी जानते होंगे कि बिहारी कहीं भी जाता है तो कुछ खाए और ना खाए, लेकिन चावल वो भर पेट जरूर खाएगा, दो थाली खाएगा ताकि उसका पेट भरे। उसको लगता है कि नहीं हम चावल खाएंगे तभी मेरा पेट भरेगा। अगला मेरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल है? खरीफ फसल के हम बारे में बताए थे कि जैसे कि धान हो गया, धान के समय में उसके बाद मटर वगैरह सब होते हैं, तो ये सब क्या होता है कि चावल सब, ये सब खरीफ फसल होते हैं। तो इसका हम बात करें तो इसमें थोड़ी सी खरीफ फसल की हम बात करें तो क्या हो जाएगा? चावल हो जाएगा। गेहूं, सरसों, मटर ये सब क्या है? रबी फसल है। तो क्योंकि गेहूं के साथ ही ये सब होता है तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। अगला मेरा क्वेश्चन है कि विश्व में कौन सा देश आम के उत्पादन में अग्रणीय है? तो हमारा देश भारत विश्व में सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन करता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है? सोलह नंबर कह रहा है कि भारत में कितना प्रतिशत आय कृषि से प्राप्त होता है? तो भारत का हम यदि बात करें तो भारत आय पे जो डिपेंडेंट है वो ट्वेंटी फोर परसेंट है। कितना? Twenty four percent G D P में, देश के जीडीपी में क्या देता है? कृषि अपना योगदान देता है। कृषि से ट्वेंटी फोर परसेंट जीडीपी आते हैं। उसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह मेरा क्या कह रहा है कि रबी फसल कब बोया जाता है? तो रबी फसल आप सबको पता है कि हमने शॉर्टली थ्योरी वाले पोर्शन में भी बता दिए थे, यदि आप नहीं देखे तो इसको पॉज करिए और आप इसको नोट करके लिख लीजिए। ये आपको एग्जाम समय तक में बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि इतनी शॉर्टली में हमने इतनी कुछ इसमें लिख दिया है, सब सारे सब्जेक्ट में ये आपके लिए अवेलेबल है। इसे जैसे रबी फसल में लिखा गया गेहूँ, चौ, जौ, चना, मटर, मसूर, तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि मेनली हम धान को क्या खरीफ मानेंगे और जो, और उसके बाद हम गेहूं को रबी मानेंगे। तो गेहूं रबी फसल है, तो आप सब यदि सोचिएगा थोड़ा सा तो पता चल जाएगा कि गेहूं महीना ही सारे दलहन का भी पौधे उगाए जाते हैं। चाहे सरसों तो आप सबको पता है कि गेहूं के खेत में भी डाला जाता है। तो इसमें कह रहा है क्या, किस क्वेश्चन पे थे हम लोग? क्वेश्चन नंबर सत्रह पे थे। तो कह रहा है रबी फसल किस महीने में बोई जाती है? तो ठंडी महीने में बोई जाती है। तो इसका क्या हो जाएगा? शीत वर्ष, शीत ऋतु हो जाएगा। ग्रीष्म में तो धान होते हैं, वर्षा ऋतु में भी धान, धान की बात करें, वसंत ऋतु में यानी कि गेहूँ थोड़ी सी क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है। तो इसकी हम अगला बात करें तो खरीफ फसल कब बोया जाता है? तो खरीफ फसल आप सबको पता है कि कब बोया जाता है, वर्षा ऋतु में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में इसको काट लिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्योंकि खरीफ फसल से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि खरीफ फसल, खरीफ फसल से तीन क्वेश्चन आएंगे। एक तो आए ये आएगा, आपको ऑप्शन दे देगा कि निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल है, तो चावल दे देगा, उसके बाद गेहूँ दे देगा, चना दे देगा, मसूर दाल दे देगा, तो उसमें क्या हो जाएगा? चावल हो जाएगा। उसके बाद पूछेगा खरीफ फसल की कटाई कब होती है, तो अभी के समय में खरीफ फसल धान की कटाई होती है, जैसे नवंबर, अक्टूबर नवंबर बोल सकते हैं। उसके बाद हम बोले कि खरीफ फसल की बुआई कब होती है, तो वह वर्षा ऋतु में होता है। आप सबको पता है कि धान की खेती वर्षा ऋतु में बोई जाती है। अगला मेरा क्वेश्चन है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे ज़्यादा <coughs> यदि भारत में हम बात करें तो मूंगफली का उत्पादन कहाँ होता है? तो गुजरात में। तो गुजरात में काली मृदा में ज़्यादा मूंगफली की और कपास की खेती होती है। तो काली मृदा सबसे ज़्यादा गुजरात और महाराष्ट्र में ही होते हैं। उसके बाद मेरा अगला क्वेश्चन है कि विश्व में तिलहन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में तिलहन का उत्पादन सबसे ज़्यादा कौन सा देश करता है? तो इसका हम बात करें तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है तिलहन का उत्पादन? भारत में। आम के उत्पादन में भी भारत अग्रणी है, तिलहन के उत्पादन में भी भारत सबसे आगे है। उसके बाद हम अगला और इसको इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि वर्षा ऋतु की फसल को क्या कहा जाता है? मतलब वर्षा ऋतु के समय में जो फसल बोया जाता है उसको क्या बोलेंगे? अभी ही देखे थे खरीफ फसल जैसे धान वगैरह हो गया, ये सब किस किस समय में बोया जाता है? तो वर्षा ऋतु में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि ये थ्योरी वाला पोर्शन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसी से सारे क्वेश्चन फ्रेम किए गए हैं तो और सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको हर चैप्टर में इस तरीके से शॉर्टली थ्योरी मिल जाएंगे जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिट होते हैं। आपको एग्जाम नज़दीक आएंगे तो उस टाइम तो और बेनिफिट होंगे आपको रिवाइज करने के लिए। और यदि आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे। तो और आप लोग डेली सुबह में दस मिनट की वीडियो होंगे, उसको निश्चित रूप से देखिए, इससे आपको निश्चित रूप से फ़ायदा होंगे, आपको मार्क अच्छे होंगे। जैसे आपको वीडियो देखिएगा तो पता चलेगा कि हमको नहीं याद है, लेकिन जब भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो आप निश्चित रूप से उसे बना लीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक के इतना ही, थैंक यू.